दीपा एक सुंदर और समझदार लड़की थी जिसका प्रेमी राज था। राज एक अमीर लड़का था, लेकिन उसका स्वभाव बहुत खराब था। वह दीपा को ठीक से सम्मान नहीं देता था और हमेशा अपने स्वार्थी कामों में लगा रहता था। दीपा की एक सबसे अच्छी दोस्त सुनील। सुनील गरीब था, लेकिन दिल का बहुत अच्छा और सच्चा इंसान था। वह दीपा से सच्चा प्रेम करता था, लेकिन कभी भी अपने प्रेम का इजहार नहीं किया, क्योंकि वह नहीं चाहता था कि दीपा को कोई परेशानी हो। एक दिन राज ने दीपा के साथ बहुत बुरा व्यवहार किया और उसे अकेला छोड़ दिया। दीपा बहुत उदास और हताश हो गई। तब सुनील ने उसके पास आकर उसे सांत्वना दी और उसकी मदद की। धीरे धीरे दीपा को सुनील की सच्ची दोस्ती और प्यार का एहसास होने लगा। सुनील हमेशा दीपा के साथ खड़ा रहा, चाहे कोई भी मुश्किल क्यों ना आई हो। उसकी सच्ची भावना और नेकदिल स्वभाव ने दीपा का दिल जीत लिया। दीपा को अब समझ में आया कि सच्चा प्यार राज जैसे अमीर लड़के में नहीं, बल्कि सुनील जैसे अच्छे और सच्चे इंसान में होता है। आखिरकार दीपा ने राज को छोड़ दिया और सुनील को अपने दिल की बात कह दी। सुनील की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। उन्होंने एक दूसरे का हाथ थाम लिया और एक नए सफ़र की शुरुआत की। और इस तरह दीपा और सुनील का प्यार जीत गया और वे हमेशा के लिए खुशहाल जीवन जीने लगे।
अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे और वीडियो देखने के लिए फॉलो करें। धन्यवाद।